Welcome friends Self Adhyan पर। लास्ट वीडियो में हमने देखा था GST के अंदर GST पेबल हम कैसे पे करते हैं, कैसे उसको एडजस्ट करते हैं जब हमारा आउटपुट टैक्स ज़्यादा है और इनपुट टैक्स कम है। आज की क्लास में हम रिवर्स देखेंगे GST क्रेडिट बैलेंस का, जब हमारा आउटपुट टैक्स कम होगा और इनपुट टैक्स ज़्यादा होगा। तो पिछली वीडियो में जो हमने देखा था उसी कंपनी के अंदर आगे कंटिन्यू करते हैं। हमने पिछले जो क्वेश्चन में देखा था उसमें हमने अप्रैल मंथ में एंट्री करी थी और अब हम नेक्स्ट मंथ में एंट्री करने वाले हैं मई मंथ के अंदर। सेम पहले हम परचेज करेंगे और फिर सेल करेंगे, लेकिन अब थोड़ा रिवर्स कर लेंगे। परचेज हम ज़्यादा की करेंगे 1 लाख की और सेल हम करेंगे कम की। तो अकाउंटिंग वाउचर के अंदर जब हम F9 press करेंगे, अगर आपका एंट्री मोड आइटम में है तो आप ऑल्ट आई प्रेस कर लें। ऑल्ट आई प्रेस करने के बाद आप पर्टिकुलर ऑप्शंस देख पाएंगे, यानी कि आप लेजर एंट्री पास कर रहे हैं। पार्टी ए लेते हुए यहां से आपको लेना है लोकल परचेज। लोकल परचेज में हमने डाल दिया है 1 लाख और यहां पर इनपुट का हमने सेंट्रल और इनपुट का स्टेट टैक्स अप्लाई कर दिया है। आप देखें 2500 2500 यानी कि 5000 हमारा इस पे टैक्स लगा है एट the rate 5%। अब हम सेल करने वाले हैं और जब हम सेल करेंगे पार्टी बी को तो यहाँ पर हमें एंट्री पास करनी है। हमने डेट यहाँ पर चेंज नहीं की, आप ध्यान रखिए डेट आप F2 की से प्रेस करते हुए चेंज कर लेंगे। हम पिछले जो वाउचर डाला था उसमें भी डेट बदलेंगे। 1 मई में हम यहाँ पर एंट्री पास कर रहे हैं। पहले हमने परचेज करी थी उसमें डेट डालना भूल गए थे, लेकिन उसको हम मॉडिफाई कर देंगे। लोकल सेल हम कर रहे हैं, लोकल सेल हम कर रहे हैं यहाँ पर 60,000 की और आप यहाँ से उस पर आउटपुट CGST, आउटपुट SGST लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सेल पास कर दी है। आप F2 press करते हुए, क्योंकि 1 मई में हमने एंट्री डाली थी, आप पेज अप की को प्रेस करेंगे। पेज अप की प्रेस करने के बाद आपको पिछली एंट्री यहाँ पर दिख जाएगी। तो पिछली एंट्री हमारी जो थी परचेज की थी 1 लाख की, वो यहाँ पर दिख रही है। आप चाहें तो डिस्प्ले के अंदर डे बुक से भी एंट्री को खोल सकते हैं या वाउचर के अंदर से ही आप पेज अप करके उसे देख सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है डेट आपको पीछे वाली डालकर पेज अप करना है। तो हमने 1 मई को यहाँ पर मॉडिफाई कर दी है अपनी परचेज। अब आपको मैं डे बुक के अंदर ये चीज़ें दिखा देता हूँ। डिस्प्ले के अंदर आप जाएंगे, डे बुक के अंदर आप जाएंगे, आप यहाँ से डेट चेंज करेंगे 1 मई, तो आपको सिर्फ 1 मई की ही एंट्री दिखाई देगी। अगर आप डेट बदल देते हैं 1 अप्रैल, तो जो पिछले हमने वीडियो में देखा था, जो 4 एंट्री हमने डाली थी वो सारी एडजस्टमेंट एंट्री, और यहाँ पर परचेज सेल की एंट्री हमें दिख रही है। फिलहाल तो हमने वापस से फर्स्ट मई कर लिया है, आपको यहाँ पर दोनों चीज़ें दिख रही हैं। अब इसी के बेस पर हम अपना बैलेंस शीट चेक करेंगे। बैलेंस शीट में भी हमने ऑल्ट एफ टू प्रेस करते हुए फर्स्ट मई से थर्टी फर्स्ट मई के बीच हमारा क्या टैक्स बैठता है, आप देखेंगे माइनस में शो हो रहा है। पिछले वीडियो में 2000 आ रहा था लेकिन उसमें माइनस का साइन नहीं था। अब अगर हम देखें तो 2000 ही आ रहा है लेकिन यहाँ पर माइनस का साइन आ रहा है, क्योंकि जब हम इस पे एंटर करेंगे तो आप देखेंगे इनपुट ज़्यादा है और आउटपुट कम है। आउटपुट है 3000 का टोटल अगर देखें और इनपुट है 5000 का, दोनों सेंट्रल और स्टेट का। इसका मतलब 2000 रुपये का टैक्स हमारा एडवांस ऑलरेडी भरा हुआ है, जो हम बोलेंगे हमारा Input Tax Credit का बैलेंस है। तो पिछले वीडियो में जब हमने एडजस्टमेंट करी थी तो हमने इनपुट के अमाउंट को आउटपुट के साथ एडजस्ट करा था, क्योंकि इनपुट का अमाउंट कम था। अब आप यहाँ पर अमाउंट कम देखें तो वो आउटपुट का है, तो अब ये अमाउंट हमें एडजस्ट करना है आउटपुट का, हमें अपनी आईटीसी शो कराना है टोटल आउटपुट को हमें यहाँ पर नील करना है। हमें जाना होगा अकाउंटिंग वाउचर के अंदर, प्रेस करना होगा एफ सेवन। सेम प्रोसीजर है आउटपुट CGST का, आउटपुट SGST का, लेकिन जो मिनिमम अमाउंट है वो हमें डालना है। पहले इनपुट का था, अब आउटपुट का है। यहाँ पर दोनों एंट्री आपको साथ में पोस्ट करनी है, चाहे तो अलग-अलग पोस्ट कर सकते हैं, आउटपुट CGST, आउटपुट SGST। 1500 1500 लेते हुए इसे हमने इनपुट के साथ एडजस्ट करना है और हमें करना है इनपुट SGST के साथ। तो यहाँ पर CGST, SGST के साथ हमने इसको कर दिया है एडजस्टमेंट। अब अगर हम बैलेंस शीट पे जाएं और ऑल्ट एफ वन देखें दबा के तो भी हमें 2000 दिख रहा है, लेकिन अब वो सारी की सारी एंट्री एडजस्ट हो चुकी है और हमारा इस महीने मई के मंथ में कोई चालान नहीं भरा जाएगा। रिटर्न तो भरी जाएगी क्योंकि वो तो हर महीने आपको भरनी होगी, लेकिन चालान हमारा यहाँ पर पे नहीं होगा क्योंकि हमारा टैक्स ही नहीं बनता है। और ये Input Credit हम अगले महीने भी यूज़ कर सकते हैं। अगले महीने की जो हमारी सेल होगी उसमें से पहले ये हमारा घटेगा अमाउंट और फिर जो हमारा परचेज का इनपुट होगा वो घटेगा एज पर न्यू रूल। तो ये सारी चीज़ें हमने देखा, Input Tax Credit हम कैसे यहाँ पर शो कराएंगे, कैसे उसे एडजस्ट करेंगे। तो होपफुली GST पेबल और GST input credit का फंडा आप समझ चुके हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम Input Credit का बैलेंस एडजस्ट करना सीखेंगे Tally के अंदर। आज की वीडियो में इतना ही, बाकी के अपडेट के लिए बने रहें Self Adhyan के साथ। Thank you.